Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार मित्रों, स्वागत है सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, हिंदी शिक्षण का ये लेवल एक और लेवल दो, चाहे आपके कोई सा भी सब्जेक्ट हो, आप अगर हिंदी लेते हो तो ये आपके दोनों लेवल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट होने वाला है। तीस प्रश्न है। एग्ज़ाम जो पुराने एग्ज़ाम में प्रश्न आए थे, आए थे या फिर जिन्होंने अपना माइंड ख़राब किया था, वो प्रश्न मैंने इसमें सम्मिलित किए हैं। टीचिंग मेथड के कुछ नए प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलेंगे। बहुत ही अच्छी जानकारी यहाँ मिलेगी, आखिर क्या मिस्टेक होती है एग्जाम में, वो चीज़ें भी मैं इस टेस्ट में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं मित्रों। पहला प्रश्न है, मैं केवल इसलिए या यहाँ आया था, वाक्य में कौन सी अशुद्धि है? अव्यय संबंधी, क्रिया संबंधी, लिंग प्रयोग संबंधी या वचन संबंधी? तो साथियों इसका जो सही आंसर है वो है अव्यय संबंधी। यह देखिए, केवल इसलिए, दो दो बार अव्यय आ रहे एक साथ, तो यूं आ जाता कि मैं केवल यहाँ आया था या मैं इसलिए यहाँ आया था, दोनों में से एक शब्द प्रयोग होता है, न कि दोनों अव्यय। तो मित्रों इसमें अव्यय संबंधी अशुद्धि है, यहाँ प्रथम विकल्प सही है मित्रों। प्रश्न नंबर दो देखेंगे साथियों। दूसरा प्रश्न है, वस्तु की पूर्ति की तुलना में मांग अधिक, आशय की लोकोक्ति कौन सी है? ऊंट के मुंह में जीरा, ऊंची दुकान फीके पकवान, एक अनार सौ बीमार या आधा तीतर आधा बटेर। तो साथियों इसका जो सही आंसर है वो है एक अनार सौ बीमार। मतलब अनार तो एक है और उसको खाने वाले सौ लोग हैं। ऐसे ही इसका मतलब क्या हुआ कि वस्तु तो कम है लेकिन उसकी मांग अधिक है। तो इस प्रकार मित्रों इसका दूसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर सॉरी दूसरा क्या, यहाँ तीसरा विकल्प सही है ना, दूसरा प्रश्न का वो दूसरा प्रश्न था। नेक्स्ट तीसरा प्रश्न देखेंगे साथियों। तीसरा प्रश्न है, घास काटना मुहावरे का अर्थ बताइए। कुछ भी असर ना होना, कठिनतापूर्वक कार्य करना, गैर जिम्मेदार होना या गुणवत्ता का ध्यान रखे बिना जैसे तैसे काम निकालना। तो मित्रों जो घास काटना मुहावरा है उसका अर्थ होता है गुणवत्ता का ध्यान रखे बिना जैसे तैसे काम निकालना। वो कहते हैं ना कि काम तो कर दिया लेकिन क्वालिटी नहीं है कुछ काम में, बस आपने काम ही किया सिर्फ, तो होता है घास काटना, कह रहे यार घास काट दी सारी तेने। तो इस प्रकार से मित्रों चौथा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर चार देखेंगे। चौथा प्रश्न है, विद्वान सब जगह पूजा जाता है, वाक्य में प्रयुक्त हुआ है, सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण, क्रिया विशेषण। अब साथियों एग्जाम हॉल में ये प्रश्न आप कर रहे हो, आया था ये प्रश्न कर रहे हो, क्या कर भी रहे, किसी ने किया भी होगा। अब उसके बाद क्या होता है कि यार विद्वान सब जगह पूजा जाता है, वाक्य में प्रयुक्त हुआ है, यार इसमें सर्वनाम, सर्वनाम तो नहीं है। फिर अपन सोचते हैं कि यार इसमें संज्ञा, कि यार संज्ञा तो है इसमें। फिर अपन सोचते हैं कि यार विशेषण की अपने हिसाब से अनुमान लगाते हैं। तो मित्रों अगर कोई प्रश्न आपको टिपिकल लगता है, आपको ऐसा लगता है कि यार इसमें तो कोई एक ऑप्शन तो सही नहीं है, तो उस प्रश्न पे ज़्यादा नहीं सोचना है, उस पर गोला लगा देना है बड़ा सा, कि भाई हाँ ये प्रश्न मैंने छोड़ दिया है और नेक्स्ट प्रश्न करने लग जाना। इस प्रश्न पर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा बोनस दिया गया था। अपन इस प्रश्न पर अगर तीन मिनट उलझ गए तो दो तीन मिनट करो यार क्या होगा क्या होगा, ऐसे वैसे नहीं उलझना ही नहीं है। जो आ रहे हैं एक बार उनको कर लो, उनके गोले भर लो। मित्रों इस प्रकार यहाँ पे इसका कोई विकल्प सही नहीं माना गया था, इस पर प्रश्न पर बोनस दिया गया था। प्रश्न नंबर पाँच देखेंगे साथियों, पांचों प्रश्न है, तिरस्कार शब्द में कौन सी संधि प्रयुक्त हुई है? व्यंजन, विसर्ग, यण और गुण। तो साथियों तिरस्कार का संधि विच्छेद होता है तिरह प्लस कार बराबर शब्द क्या बनेगा? विसर्ग संधि। तो साथियों यहाँ पे तिरस्कार शब्द में कौन सी संधि होती है? विसर्ग संधि होती है। न में पूरे तिरह भाष रे के बाद में क्रिया धातु आती है तो वहाँ विसर्ग संधि होती है। विसर्ग के स्थान पर क्या आ जाता है? आधा स आ जाता है। मित्रों यहाँ दूसरा विकल्प सही है। छठा प्रश्न देखेंगे, हीन भावना शब्द में कौन सा समास है? तो हीन भावना, जो भावना की विशेषता यहाँ बताई जा रही है कि भावना किस प्रकार की है, हीन मतलब कमजोर, संकीर्ण। तो मित्रों यहाँ अगर विशेषण विशेष संबंध हो तो उसमें हमेशा कौन सा समास होता है? क्रमधारय समास ही होता है। इस प्रकार मित्रों इसका कौन सा विकल्प सही रहेगा? इसका विकल्प नंबर एक बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट सातवें प्रश्न पर चलते हैं। सातवें सातवां प्रश्न है, उत्कर्ष का सही विलोम क्या होगा? अपकर्ष, अपयश, अपकार और अवनति। तो मित्रों उत्कर्ष का सही विलोम की बात करें तो इसका होता है अपकर्ष। ठीक है, उत्कर्ष का विलोम क्या होता है? अपकर्ष होता है। साथियों प्रथम विकल्प सही था इसका। प्रश्न नंबर आठ में देखेंगे, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग शब्दों में असंगत है? असंगत का मतलब आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि भाई जो दिया गया है उनसे अलग, पुल्लिंग से अलग देखना है तो विनाश अच्छा होता है मतलब पुल्लिंग, स्थिति अच्छी होती है ये स्त्रीलिंग है भाई साहब, वातावरण अच्छा होता है पुल्लिंग, परिणाम अच्छा होता है पुल्लिंग। तो यह देखिए स्थिति जो शब्द है ये क्या है? एक स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए इसका कौन सा विकल्प सही रहेगा? दूसरा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर नौ देखेंगे, इनमें से वह शब्द बताइए जिसका वचन अथवा लिंग कभी नहीं बदलता। आलसी, लिपि, दीवार, जल। तो दीवार का दीवारें हो जाता है, लिपि का लिपियां हो जाता है, आलसी का आलसियों हो जाता है, लेकिन जल का सिर्फ जल ही रहता है। तो मित्रों इस प्रकार इसका चौथा विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट दसवां प्रश्न देखेंगे साथियों। दसवां प्रश्न है, यदि हम अब भी नहीं संभले तो उसके विनाशकारी परिणाम शीघ्र सामने आएंगे। वाक्य में कौन सा काल है? आसन्न भूतकाल, संदिग्ध वर्तमान, आज्ञार्थ वर्तमान और संभाव्य भविष्य। तो मित्रों प्रश्न कह रहा है कि आएंगे, भविष्य की बात की जा रही है, तो ज्यादा दिमाग नहीं लगाना था इसमें। अब आएंगे मतलब भविष्य, तो भविष्य में तो सिर्फ एक ही ऑप्शन है, तो यही आपका चौथा विकल्प ही सही रहेगा। यहाँ संभावना व्यक्त की जा रही है भविष्य के प्रति। नेक्स्ट ग्यारहवां प्रश्न देखेंगे साथियों, ग्यारहवां प्रश्न है, विकृति में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? ई, वी, वी और विक। तो साथियों वी प्लस कृति, यहाँ तीसरा विकल्प सही है। देखो इसमें छोटी की मात्रा ही लगी हुई है, यहाँ देखो गलत है ये ना, तो मित्रों तीसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर बारह देखेंगे, एक प्रत्यय लगा हुआ है, इक ये वाला, प्रत्येक, अनेक, अर्जित और आत्मिक। तो मित्रों देखिए अर्जित शब्द में तो इत लगा हुआ है, इत, और आत्मिक में क्या लगा हुआ है? इक। तो मित्रों यहाँ पे चौथा विकल्प सही रहेगा। आत्मिक में कौन सा प्रत्यय? आत्म प्लस इक बराबर शब्द क्या बन जाता है? आत्मिक। तो साथियों नेक्स्ट तेरहवां प्रश्न देखेंगे। तेरहवां प्रश्न है, वे सर्वनाम है, वे शब्द है ये, ये कौन सा सर्वनाम है? अन्य पुरुषवाचक, उत्तम पुरुषवाचक, निजवाचक और संबंधवाचक। तो साथियों इसका सही आंसर आता है अन्य पुरुषवाचक। वे शब्द में अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है। उत्तम पुरुषवाचक में तो मैं, हम इस प्रकार आते हैं। निजवाचक में तो स्वयं, अपना, निजी इस प्रकार के शब्द उस संबंधवाचक में संबंध प्रकट करता है। तो मित्रों यहाँ पर अन्य पुरुषवाचक सही रहेगा। प्रश्न नंबर चौदह देखते हैं। चौदहवां प्रश्न क्या है? निम्न में से क्रिया शब्द है आपको आंतरिक, कर्ता और जगत। तो साथियों कर्ता शब्द, कर्ता ये वाला कर्ता की नहीं कह रहा हूं, इस वाले कर्ता की नहीं, ये कर्ता कि तुम क्या करते हो वो वाला कर्ता है ये। तो मित्रों ये क्या है? एक क्रिया शब्द है। प्रश्न नंबर पंद्रह देखेंगे मित्रों, पंद्रहवां प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द संधि का उदाहरण नहीं है? संसार, अत्यंत, सदाचार और सामाजिक। तो साथियों संसार की मैं बात करूं तो सम प्लस सार बराबर व्यंजन संधि है। अत्यंत की मैं बात करूं तो अति प्लस अंत बराबर यण संधि है। सदाचार की सत प्लस आचार बराबर आपके व्यंजन संधि है। सामाजिक, समाज प्लस इक व्यंजन संधि कुछ नहीं है, न स्वर है न दीर्घ है, इसमें प्रत्यय लगा हुआ है और एक प्रत्यय लगने के कारण यह आ गया सामाजिक। तो मित्रों इसमें संधि नहीं है, सामाजिक शब्द में ये संधि का उदाहरण नहीं है। प्रश्न नंबर सोलह देखेंगे साथियों, सोलहवां प्रश्न है, अस्वाभाविक शब्द में इनमें से क्या है? कठिन प्रश्न हो सकता है। संधि और समास है, समास और उपसर्ग है, उपसर्ग और प्रत्यय है और उपसर्ग और संधि है। तो साथियों सोलहवें प्रश्न का राइट आंसर बताइए। साथियों इसका तीस, जो देखिए एक बार देख लेते हैं कि अस्वाभाविक शब्द में अ तो उपसर्ग लगा हुआ है, स्व प्लस भाव प्लस इक, इस प्रकार से ये शब्द बना हुआ है। तो इसमें दो तो उपसर्ग लगे हुए हैं, प्रत्यय लगा हुआ है, लेकिन इसमें संधि नहीं हो रही है। तो ये विकल्प गलत हो गया, ये विकल्प गलत हो गया। देखिए उपसर्ग और प्रत्यय और समास और उपसर्ग। तो साथियों अस्वाभाविक में समास भी है, उपसर्ग भी है, उपसर्ग और प्रत्यय दोनों है। तो मित्रों इसका मेनली अगर आंसर माने तो तीसरा विकल्प सही रहेगा, उपसर्ग और प्रत्यय। नेक्स्ट सत्रहवां प्रश्न देखेंगे साथियों। सत्रहवां प्रश्न है, पाखंडी व्यक्ति के लिए उपयुक्त मुहावरा है। बच्चा के ताऊ, बगुला भगत, पेतरेबाज और माई का लाल। तो साथियों पाखंडी व्यक्ति का मतलब है बगुला भगत। बगुला भगत कहते हैं ना कि दिखावा करना एक तरह से, जो धूर्त व्यक्ति होते हैं, धोखेबाज, धोखा देने वाले, तो उसको ही पाखंडी व्यक्ति या बगुला भगत कहा जाता है। नेक्स्ट अट्ठारहवां प्रश्न देखेंगे साथियों। प्रश्न नंबर अट्ठारह है, तुमने पढ़ाई की होती तो ऐसे दिन देखने नहीं पड़ते, यह वाक्य किस प्रकार का है? सामान्य भूत, हेतु हेतुमंत भूत, अपूर्ण भूत और आसन्न भूत। तो साथियों यहाँ कह रहा है कि पढ़ाई नहीं की मतलब ऐसे दिन देख रहे, पढ़ाई कर लेते तो ऐसा नहीं होता, आज हम कहीं और होते, तो ये कहलाता है हेतु हेतुमद भूतकाल। मित्रों यार दूसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर उन्नीस देखते हैं, आपका जीवन मंगलमय हो, यह वाक्य किस प्रकार का है? इच्छावाचक, संदेहवाचक, विधानवाचक या संकेतवाचक। तो साथियों यहाँ पे राइट आंसर रहेगा इच्छावाचक। आपका जीवन मंगलमय हो या इच्छा, कामना, आशीर्वाद, ये चीजें इच्छावाचक के अंतर्गत आ जाती है। नेक्स्ट बीसवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर बीस है मित्रों, इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? लिपि, पढ़ाई, समझ और संघर्ष। तो लिपि स्त्रीलिंग है, पढ़ाई स्त्रीलिंग है, समझ स्त्रीलिंग है और संघर्ष पुल्लिंग है। तो साथियों यहाँ चौथा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर इक्कीस देखते हैं, बी एस ब्लूम ने शिक्षा में कौन सा नवीन उपागम दिया? हर्बर्ट उपागम, मूल्यांकन उपागम, आर सी ई एम उपागम और मॉरिसन उपागम। तो साथियों बी एस ब्लूम के द्वारा मूल्यांकन उपागम दिया गया था। ये प्रश्न रीट में आया हुआ प्रश्न है। बहुत से ऐसे स्टूडेंट कहते हैं कि सर उपागम का टॉपिक हमारे है या नहीं है। तो भाई आपके लैंग्वेज फर्स्ट अगर हिंदी है या लैंग्वेज सेकंड आपके हिंदी है तो बिल्कुल उपागम का टॉपिक आपके सिलेबस में है। एग्जाम में प्रश्न आ चुका है, आता है, इनमें से प्रश्न पढ़ाते नहीं है कोई, लेकिन यहाँ मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। तो मित्रों यहाँ दूसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर बाईस देखते हैं, जादुई लालटेन का प्रयोग किया जाता है चित्रों को देखने के लिए, चित्रों को बनाने के लिए, चित्रों को छोटे आकार में देखने के लिए या चित्रों को बड़े आकार में देखने के लिए। तो साथियों जादुई लालटेन एक प्रक्षेपी यंत्र के अंतर्गत आ जाता आ जाता है और इससे चित्रों को बड़े आकार में देखा जा सकता है। तो यह चौथा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर तेईस देखेंगे, मापन का क्षेत्र नहीं है, बुद्धि, उपलब्धि, विकास और रुचि। तो साथियों तीसरा विकल्प सही है, विकास मापन का क्षेत्र नहीं है बल्कि विकास मूल्यांकन का क्षेत्र है, और जबकि बुद्धि, उपलब्धि, रुचि इन तीनों का आप मापन कर सकते हो। प्रश्न नंबर चौबीस देखेंगे मित्रों, चौबीसवां प्रश्न है, अनुकरण वाचन के बाद उच्चारण अभ्यास कराते समय उपयोगी होता है। श्यामपट्ट पाठ्य पुस्तक दोनों और कोई नहीं। तो साथियों, इसका राइट आंसर आता है दोनों, कि आप अनुकरण वाचन कर रहे हो उसके बाद उच्चारण अभ्यास कराना है तो श्यामपट्ट भी उपयोगी होता है और पाठ्य पुस्तक भी उपयोगी होती है। तो मित्रों, तीसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर 25 पे चलते हैं। छात्रों की झिझक दूर करने के लिए उपयुक्त वाचन कौन सा है? व्यक्तिगत वाचन, सामूहिक वाचन, आदर्श वाचन या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, आपको छात्रों की झिझक दूर करनी है तो झिझक कैसे दूर होगी? सामूहिक वाचन के द्वारा। सभी के साथ वो अच्छी तरह से बोल सकते हैं और धीरे धीरे उनकी झिझक दूर हो सकती है। तो इस प्रकार इसका दूसरा विकल्प सही है। प्रश्न नंबर 26 देखते हैं। किसी परीक्षा में प्रश्न बनाते समय निम्न में से किस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए? परीक्षार्थी का स्तर, प्रश्नों की व्यवहारिकता एवं उपयोगिता, परीक्षा का उद्देश्य और उपयुक्त सभी। तो साथियों, यहाँ सही आंसर चौथा विकल्प है कि आपको प्रश्न बनाना है परीक्षा के लिए तो परीक्षार्थी का स्तर भी ध्यान रखना होगा, परीक्षा का उद्देश्य भी ध्यान रखना होगा और प्रश्नों की व्यवहारिकता और उपयोगिता को भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो मित्रों, इस प्रकार इसका चौथा विकल्प क्या रहेगा? सही रहेगा। प्रश्न नंबर सत्ताईस देखते हैं। साथियों, सत्ताईसवां प्रश्न है, छात्र अक्षर विन्यास तथा वर्तनी की अशुद्धियाँ न करे इसके लिए आवश्यक है काव्य का रसास्वादन, कहानी लिखना, श्रुत लेखन का अभ्यास और सामूहिक वाचन। तो साथियों, इसका राइट आंसर आता है श्रुत लेखन का अभ्यास। देखिए, अक्षर विन्यास तथा वर्तनी की अशुद्धियाँ नहीं करेगा, कब नहीं करेगा? जब उसको बार बार आप श्रुत लेखन का अभ्यास करवाओगे तो उसकी अशुद्धियाँ धीरे धीरे दूर होती जाएगी। अब श्रुत लेख क्या होता है ये मैं हिंदी की टीचिंग मेथड में अच्छी तरह से बता चुका हूँ। तो साथियों, प्रश्न नंबर अट्ठाईस देखेंगे। अट्ठाईसवां प्रश्न है मित्रों, भाषा शिक्षण में व्याख्यान प्रणाली के दोषों को दूर करने के लिए निम्न में से किस प्रणाली को अपनाया गया है? पाठ्यपुस्तक प्रणाली को, कहानी विधि को, गीत विधि को या व्याख्यान प्रदर्शन विधि को? तो साथियों, व्याख्यान प्रणाली के दोषों को दूर करने के लिए व्याख्यान प्रदर्शन विधि या व्याख्यान प्रदर्शन प्रणाली को अपनाया गया है। इसमें क्या होता है, व्याख्यान विधि के जो दोष है उनको दूर कर दिया जाता है। तो मित्रों, इस प्रकार इसका चौथा विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर उनतीस देखते हैं, भाषा सीखने की प्रक्रिया में आरंभिक बिंब कौन सा है? दृश्य, श्रुति, विचार और भाव बिंब। तो साथियों, अगर भाषा सीखने की प्रक्रिया में आरंभिक बिंब की बात की जाए तो शायद ये प्रश्न मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन एक बार ये प्रश्न मैं पहले लाया था और उसमें शायद मैंने श्रुति बिंब बता दिया था गलती से। फिर मैंने कमेंट भी किया था कि यार सॉरी इसके लिए कि दृश्य बिंब इसका सही आंसर है। तो साथियों, भाषा सीखने की प्रक्रिया में आरंभिक बिंब दृश्य बिंब ही होता है। प्रश्न नंबर उनतीस में प्रथम विकल्प सही है, सबसे पहले दृश्य बिंब बनता है।
फिर बनता है आपके श्रुति बिंब, फिर बनता है आपके विचार बिंब और सबके अंत में बनता है आपके भाव बिंब। तो प्रश्न नंबर तीस देखेंगे, तीसवा प्रश्न है, लिंगुआ फोन का उपयोग किस कौशल के लिए उपयोगी है? शुद्ध उच्चारण के लिए, शुद्ध लेखन के लिए, सृजनशीलता के लिए और भाषा कौशल के लिए। तो साथियों इसका राइट आंसर है शुद्ध उच्चारण के लिए लिंगुआ फोन का उपयोग किया जाता है। तो मित्रों कैसी लगी क्लास कमेंट करके जाना, नहीं लाइक मांग रहा हूँ, नहीं सब्सक्राइब मांग रहा हूँ, आपकी इच्छा है तो कर देना, लेकिन कमेंट करके जरूर जाना कि क्लास कैसी लगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।